Hi everyone, good evening and welcome to Literature Lovers with AKS Rajveer. और थोड़ा सा टेक्निकल इशू मैं फेस कर रहा था, मैं क्लास को स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा था लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही थी। फाइनली अब स्टार्ट हुई है। काफी लंबा टाइम लग गया, आपको वेट करना पड़ा, लेकिन कोई बात नहीं, परिणाम अच्छा ही होगा, है ना। सो, आज की क्लास में देखिए मेरे पास आपके लिए दो ऑप्शंस हैं और दो ऑप्शंस में से या तो आप मुझसे डिटेल पढ़ सकते हो और या तो फिर अगर आप चाहो तो आप एमसीक्यू मेरे साथ सॉल्व कर सकते हो। डिपेंड ऑन यू, पढ़ना क्या है, एक बार जो ज्यादा बताएंगे बच्चे वही मैं आपको पढ़ाने वाला हूं। Good evening everyone and welcome to Literature Lovers. चलिए कमेंट बॉक्स में फटाफट सब लोग बता दीजिए कि आपको डिटेल पढ़ना है या फिर एमसीक्यू, दोनों है मेरे पास आज आपके लिए। और एमसीक्यू डिटेल, एमसीक्यू डिटेल, जो भी आपको पढ़ना है फटाफट प्लीज, डिटेल और MCQ. Once more good evening everyone. चलिए एक दिन में पूरा क्रिटिसिज्म गाइस आपको मैं रिवाइज कराऊंगा, है ना, बहुत अच्छा लगेगा, मजा आ जाएगी आपको पूरा का पूरा। अच्छा डिटेल पढ़ने की जरूरत है। और तब तक मैं आपको एक इंफॉर्मेशन भी दे दूं गाइस, अगर आप UGC NET एस्पिरेंट हैं so then you can also join my paid courses on Unacademy the learning app guys, India's largest learning platform. और वहां पर मैं आपको डेली 6 पीएम क्लासेस भी प्रोवाइड करता हूं। सो आज भी मेरी क्लास 6 पीएम थी, कल भी होगी 6 PM on Unacademy the learning app. तो अगर आपका मन हो सो डेफिनेटली आप आ सकते हैं and you can also join my paid courses. और इस समय आपके लिए डिस्काउंट चल रहा है 20% डिस्काउंट। आपको कोड यूज करना होगा AKS Rajveer. इस कोड को यूज करके आपको 20% डिस्काउंट मिलेगा UGC NET courses में बोथ पेपर्स के लिए। और जो इसके बाद का जो अटेम्प्ट है उसके लिए न्यू बैच भी स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। चलें, ओके गाइस, सो देखिए डिटेल ज्यादा बच्चे कह रहे हैं, that's why guys go for detail. और देखिए मैं आपको सिर्फ क्विकली आज रिवाइज कराऊंगा, है ना, क्विकली हम आज रिवाइज करेंगे, ठीक गाइस। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यह जानने की जरूरत है कि Plato की कौन सी बुक है। Plato, सो Plato ने गाइस एक बुक लिखा था रिपब्लिक, R E P U B L I C का क्लास आपकी शुरू हो चुकी है, रिपब्लिक गाइस, ओके। और रिपब्लिक में इन्होंने क्या बात कही थी, he was talking about ideal state. और आइडियल स्टेट से इन्होंने क्या बात कहा था, so he just added poet should be banished. बोले पोएट्स को क्या करना चाहिए, बैनिश कर देना चाहिए, पोएट्स को बैनिश्ड किया जाना चाहिए। अगर पोएट्स को बैनिश्ड कर देंगे तो स्टेट आइडियल हो जाएगा। वाई गाइस? क्योंकि इनका मानना है पोएट्स इमोरलिटी फैलाते हैं, है ना, इमोरलिटी फैलाते हैं। और दूसरी चीज ये थी कि ये हमें इमोशनल बनाते हैं, है ना, emotional. That's why guys he said poets should be banished from an ideal state. Clear है ना, ये बात आप याद रखिएगा। इमिटेशन गाइज, ये इन्होंने एक वर्ड यूज किया है माइमसिस। इमिटेशन के लिए M I M E S I S, mimesis word आपको याद रखना है। And poetry he said twice removed from reality. क्या कहा था? Twice removed from reality. Copies of copy, poetry क्या है? कॉपीज ऑफ कॉपी है। And poetry is therefore the mother of lies. Poetry के लिए यह भी कहा था it is mother of lies guys, है ना। Yes, it is mother of lies, please याद रखिएगा, बहुत अच्छे से याद रखना है। और इंटरेस्टिंग पार्ट ये है गाइज कि जो पोएट्स, जो पोएट्स को बैन करने की बात कही थी, सो इन्होंने एक और इंटरेस्टिंग बात इसमें ऐड किया था, that is they are madly inspired, है ना, दे आर मैडली इंस्पायर्ड, है ना। और इनके जो गुरु जी थे उन्होंने कहा था divinely inspired. He gave the example of chair, chair का एग्जाम्पल दिया था गाइस। Plato आपके कहां से एसोसिएटेड थे? एकेडमी के साथ, है ना। He was head of academy. Academy क्या था, क्या था गाइस? एथेंस में सिचुएटेड एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट था, सो उसके हेड थे एकेडमी के। He gave the example of chair. He said poetry is the mother of lies, poetry is the copies of copy, it is twice removed from reality. Imitation merely as mimicry और सर्वाइल कॉपी ऑफ नेचर, है ना। इन्होंने कहा इंफीरियर, और later on he also added कि अगर कोई, समझ लीजिए कि अगर कोई इंफीरियर से शादी कर लेगा तो ऑफ स्प्रिंग भी इंफीरियर होंगे, मतलब बच्चे भी इंफीरियर होंगे गाइस, ठीक है। प्लीज अब आप समझ गए होंगे आई होप सो कि इतनी सारी बातें हैं और इन्हीं में से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगा। Poets should be banished from an ideal state because they are producing immorality in his Republic, guys. Republic नाम का इनका वर्क है। Yes, and he was an idealist, ठीक है, आइडियलिस्ट थे, यानी कि जो आइडियल की बात करते हैं, idealist he was. Okay, idealist means हमेशा इनको आइडियल बात बड़ी अच्छी लगती है, प्लीज याद रखिएगा, ठीक है। और हाँ, एक और इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बता दूं Plato के रिगार्डिंग, आइडियल के साथ साथ guys he said, he just you know guys poetry को जो क्रिटिसाइज किया था इन्होंने, सो मोरल, मोरल, फिलोसफिकल and philosophical and educational background. Three backgrounds are there. Morality, philosophy and education के पर्पज के लिए पोइट्री बिल्कुल बेकार है according to Aristotle, sorry according to Plato, not Aristotle, please please please, according to Plato morality principle नहीं है फिलोसफी के लिए और एजुकेशन के लिए। He also gave cave theory, याद रखना चाहिए आपको केव थियरी गाइस, है ना। He also gave cave theory. Cave theory क्या है, एक बार इंटरनेट पर सर्च कीजिएगा cave theory by Plato, images वाले पार्ट पर क्लिक कीजिएगा, ठीक है। Yes, so morality, philosophy and educational background पर इन्होंने क्या किया, पोइट्री को क्रिटिसाइज किया, याद रखिएगा गाइस। ठीक, इतनी सारी बातें अगर आपको याद रही आप Plato को आंसर कर लोगे एग्जाम में। ओके, यस, नेक्स्ट वन है देखिए हमारे पास, तो वो है Aristotle. Aristotle का गाइस जो वर्क है दैट इज पोएटिक्स, है ना। Aristotle का जो वर्क है that is known as poetics, please याद रखिएगा। Aristotle का जो वर्क है that is known as poetics. वैसे Aristotle ने दो वर्क लिखे थे, एक है पोएटिक्स एंड एक है rhetoric. Poetics and rhetoric, these are the two works जिनको Aristotle ने लिखा, ठीक है। और Aristotle जो थे गाइस, तो ये डिसाइपल थे किसके, Plato के, disciple of Plato, but he replied, okay, yes he replied. और इनका जो कहना था गाइस, तो वो बहुत इंटरेस्टिंग है। By the way he said yes imitation है, सब कुछ है, चलिए कोई बात नहीं, लेकिन इनकी जो डेफिनेशन आती है वो बहुत अच्छी है। He said, एक तो मैं पिछले वाले में थोड़ा सा Plato में एक बात बताना भूल गया, प्लीज आप यहां पर एड और कर लीजिएगा, ये ना, ये गाइज इट वाटर्स, एक और बात याद रखिएगा, यानी पोइट्री हमें क्या करती है, ये इमोशनल करती है, ओके। एंड इवन हीरो जो गाइज होमर के वर्क है, इनकी जो प्रॉब्लम थी वो होमर के इलियड से थी, है ना। Yes, I I double L I A D, Iliad से थी गाइस, है ना। वॉर मोंगर कहा था उसको, अकिलीज को वॉर मोंगर कहा था इन्होंने। Got it. Even God has not represented in in the way कि बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट किया गया हो गॉड को। ये दो पॉइंट थे जो मैंने छोड़ दिया था Plato में, सो वो मैंने आपके लिए एड कर दिया। इलियड गाइस, है ना, होमर का इलियड जो था वो एकेडमी में प्रेस्क्राइब्ड था, that was the part of syllabus, got it, that was the part of syllabus. अब अच्छा, इसके बाद हम देख लीजिए Aristotle. सो गाइस इन्होंने पोइटिक्स लिखा, he was disciple of Plato and what he did, इन्होंने ट्रेजेडी की डेफिनेशन दी and tragedy equal to poetry मानिएगा, बिकॉज सबसे पहले पोइट्री ही बहुत ज्यादा फेमस थी।
Got it? He said that tragedy is an imitation of an action that is serious, complete and of certain magnitude. In the language embellished with each kind of artistic ornament and several kinds being found in the separate part of the play, in form of action, not of narrative, and through pity and fear arousing proper purgation of these emotions. So guys, he said the purpose of poetry is to purification or purgation, purification or purgation of emotions. Purification और purgation of emotions guys, है ना, Aristotle का ऐसा कहना था। Got it? Yes. He says art imitates nature, but that nature, you know, human nature. Art human nature को imitate करती है। Art imitates not the mere show of things or shadow of things, guys. क्योंकि Plato का कहना था कि जो आर्ट है वो सिर्फ shadow of things को ही imitate करती है और उनके बारे में ही लिखती है। But he said yes, mere show of things, but the ideal reality. किसको imitate किया जाता है? Ideal reality का. Those things that are ideal, guys, embodied in the very object of the word. और इन्होंने गाइस ट्रेजेडी के बारे में डेफिनेशन के साथ साथ इन्होंने ट्रेजेडी का, ट्रेजेडी से मतलब बेसिकली पोएट्री और ट्रेजेडी सब कुछ मिक्स होता है, बिकॉज एपिक जो था सबसे पुराना फॉर्म था गाइस, है ना, the oldest form of writing poetry. Then guys इन्होंने ट्रेजेडी में बताया there must be these parts like plot, character, thought, diction, song and spectacle. There are six part. There are six part guys, got it ना? Yes, plot, character, thought, diction, song and spectacle. And then plot guys, so plot इनके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट था। Aristotle के लिए सबसे ज्यादा प्लॉट इंपॉर्टेंट था। He said it is the soul of tragedy guys, है ना? Yes, it is the soul of tragedy, you know, plot is the soul of tragedy. और प्लॉट के लिए इन्होंने दो बातें कही, yes, simple plot, simple and complex. Simple में गाइस नो पेरिपीटिया और नो एनाग्नोसिस, नो नो बस समझ लीजिए, है ना? Yes, and in complex plot anagnorisis and peripeteia guys, P E R I P P E T E I A, peripeteia and peripeteia and anagnorisis guys, complex plot. अब मैं बताऊं आपको एग्जाम में क्वेश्चन क्या आता है। एग्जाम में आपके most of the time you will see the question like these guys, है ना, कि किसका क्या मतलब है, यहां पर सबसे ज्यादा यही पूछा जाता है, लाइक माइमेसिस और इमिटेशन गाइस, है ना? Yes, so he said, Aristotle said that it's a kind of representation of ideal reality, representation of ideal reality guys, got it? Representation of ideal reality, it's not mere copying at all.
The purpose of art is to produce catharsis और purgation और purification of emotions. Okay, please देखिए, तो इनका मतलब आपको याद रखना। Peripeteia means reversal of fortune. Please अपने दिमाग, अपने माइंड में डाल दीजिए प्लीज। ओके, एनाग्नोसिस डिस्कवरी, ये आपके एग्जाम में यही आता है डायरेक्टली, है ना, डिस्कवरी और रिकॉग्निशन ऑफ द सिचुएशन और द मोमेंट। Got it? ये कहीं पर आपको लिखा होगा, यस, इग्नोरेंस टू नॉलेज भी लिखा हो सकता है आपके लिए। Ignorance to knowledge, discovery, recognition of the moment और द सिचुएशन, है ना। Yes, anagnorisis, peripeteia and anagnorisis, as I have already told, ये कॉम्प्लेक्स प्लॉट का पार्ट होते हैं। एंड प्लॉट क्या होता है? Plot that is arrangement of incidents, proper arrangement of incidents is known as plot. तो ये देख लीजिए, दोनों होना चाहिए, है ना। कैथार्सिस, कैथार्सिस गाइस प्यूरिफिकेशन, और इसी को purgation, P U R G A T I O N, और क्लींजिंग, है ना, परगेशन, प्यूरिफिकेशन और क्लींजिंग, ठीक है। यस, सो इन्होंने कहा था ना लास्ट में, through pity and fear arousing the proper purgation of these emotions. Purgation terminology आपके एग्जाम में आती है, डिटेल नहीं आता, ठीक है। Aristotle terminology, Plato terminology, terms ही पूछे जाते हैं, ठीक है। Yes, now see hamartia, what does hamartia mean? देखिए मैंने इसको बताया था सम एरर ऑफ और फ्रैलिटी और एरर ऑफ जजमेंट, ऐसे लिखा होगा। हैमर्शिया को एरर ऑफ जजमेंट बोला जाता है, ठीक है। फैटल फ्ला और ट्रेजिक फ्ला, हैमर्शिया को ट्रांसलेट किया जाता है कैसे? फैटल फ्ला और ट्रेजिक फ्ला और एरर ऑफ जजमेंट। जैसे मैं बताता हूं कि जब हैमर्सिया, हैमर किसी के ऊपर गिर जाता है तो क्या होता है, उसका कहानी उसकी खत्म, है ना। एंड कथारसिस, जो कथा का रस कैसा होता है, प्योर होता है, that is purgation, cleansing, purification. Got it? इसके अलावा भी और भी बहुत सारी चीजें, गॉट इट? इसके अलावा भी apart from these all things, but ये he, he was also talking about the three unities guys, let down by Aristotle, three unities, है ना। Yes, three unities, please keep in mind, ये तो सब लोग जानते होंगे। TPA means time, place and action. T for time, P for place, A for action. So TPA must be followed. TPA must be followed मतलब time, place and action. और आपको याद रखना होगा कि you know guys कि Aristotle ने तो ये सारी चीजें कही, बट विलियम शेक्सपियर ने सिर्फ एक्शन को फॉलो किया। किसे? He followed only action.
टाइम और प्लेस को, इन दोनों को वायलेट किया है विलियम शेक्सपियर, है ना, विलियम शेक्सपियर गाइस, ठीक। Time place and action, TPA, and then you can see these are the three unities let down by Aristotle, है ना, बिल्कुल। देखिए टाइम प्लेस और एक्शन, इनको अगर बहुत डिटेल में पढ़ोगे तो बात अलग है, बट अगर ऐसे याद रखना है so TPA, time place and action, ये गाइस बहुत है, मोर देन इनफ है, है ना। यस, यू नो गाइस कि जो Aristotle ने एग्जाम्पल लिया था, जैसे मैंने आपको बताया Plato ने किसका एग्जाम्पल लिया था, so Plato he picked up Homer and his work Iliad, है ना, Iliad and Odyssey that were the part of the syllabus, जो एकेडमी में बच्चों को पढ़ाया जाता था, that was the part of the syllabus. And here you can see Aristotle. So Aristotle ने guide Sophocles, S O P H O C L E S, Sophocles के guide O E D I P U S, Oedipus Rex. Oedipus Rex से भी एक क्वेश्चन जरूर आ जाता है, ठीक है, आपके UGC NET एग्जाम में। So he picked up the example of Oedipus Rex, okay, Oedipus Rex, got it. हाँ प्लीज एक बार लाइक और शेयर कर दीजिएगा at least. Oedipus Rex, got it. इन्होंने जो अपनी थियरी दी है ट्रेजेडी की, that is based on Oedipus Rex, please. और सोफोक्लीज कौन थे? He was a Greek tragedian, he was a Greek tragedian. और इडिपस की कहानी आपने अगर नहीं पढ़ी सो यूट्यूब में सर्च कीजिएगा Oedipus, Oedipus the king by और गाइज इडिपस बाय सोफोक्लीज, है ना, और लिख दीजिएगा ए के एस राजवीर, तो आपको मिल जाएगा। मैंने खुद पढ़ाया था यूट्यूब में, ठीक है। इससे एक क्वेश्चन जरूर आता रहता है, ठीक है। Now guys next one we have Horace, and Horace he wrote the work Ars Poetica. First of all आपको ये जानना चाहिए Ars Poetica it was translated into English as the art of poetry. It was translated into English as the art of poetry, Ars Poetica. और इंग्लिश में से जब इसे ट्रांसलेट किया गया so it was known as the art of poetry, है ना। जैसे गाइस की अच्छी पोइट्री कैसे लिखना चाहिए, Horace का ये मेन पर्पज है, how to compose good poetry, because the status of poetry that was declining gradually. And you must knowing guys कि जो ये आपके Horace थे ये एक रोमन क्रिटिक थे, और जो मैंने Plato एंड Aristotle की बात की, these were the Greek critic, Greek, और ये रोमन है, ठीक है। यस गाइस, आर्स पोएटिका और द आर्ट ऑफ पोएट्री ये एपिस्टल थे। एपिस्टल का मतलब समझते हैं, E P I S T L E, epistle means होता है लेटर।
Epistle means letter guys, है ना? Yes, epistle means letter, got it? Letter form में इन्होंने लिखा था। किसको, किसके लिए गाइस? पीसोस के लिए, P I S O S, Pisos means Pisos कौन थे गाइस? ये रोमन एक फैमिली थी, बहुत ही ज्यादा, जैसे बोलता है ना कि बहुत अच्छी फैमिलीज जो होती हैं, so this was a Roman family actually, got it ना? या सो ये एक रोमन फैमिली थी, पीसोस के लिए लिखा था। And he was talking on three points, poesis, poema and poeta. Got it? Poesis, poema and poeta means poem, poet, poem and poesis, the form, the form guys. Okay, yes guys. और इसके लिए आपको याद क्या रखना है प्लीज? देखिए और कुछ याद रहे या ना रहे, in media res, ut pictura poesis and you know guys Deus ex machina, and then we have the main purpose of poetry, instruct and delight, and Homer's node, even good Homer nodes, है ना, even good Homer nodes, ठीक है। यस, इतने पॉइंट्स आपको याद रखना है, बस आपका एग्जाम में काम हो जाएगा। ओके, या so in media res means in the middle of the things. Ut pictura poesis, it means as in painting so in poetry. Then we have Horace, he also warns against Deus ex machina. What does it mean? Deus ex machina, what does it mean? It means होता है guys God out of machine, है ना, God out of machine. So he warned, कहते हैं God out of machine को, इस डिवाइस को ज्यादा नहीं यूज करना चाहिए in poetry, for writing, for composing good kind of poetry. ये टर्म्स आपके एग्जाम में आएंगे, ठीक है, terms. Ars Poetica, the work written by whom, so Ars Poetica written by Horace. इस तरह का गाइस एग्जाम में आपके क्वेश्चन आता है, ठीक है, बिल्कुल। मैंने पहले सोचा था कि बच्चों को देखिए वैसे इंटरेस्ट नहीं रहता, UGC NET वाले बच्चे ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं रहते, है ना, UGC NET वाले बच्चों से ज्यादा तो मेरे टीजीटी पीजीटी वाले रहते हैं, बट कोई बात नहीं, चलेगा। Yes, next one guys we have Longinus, है ना, और Longinus का वर्क है guys on the Sublime. It was written in Greek language. किसमें लिखा गया था गाइज? ये ग्रीक लैंग्वेज में लिखा गया था, ग्रीक लैंग्वेज में, और इसका नाम था P E R I H Y P and Perihypsos guys, ये इसका पूरा नाम था। And it was translated into English as on the Sublime. Sublimity के बारे में गाइज बात करता है, ठीक है, yes, on the Sublime, correct है ना, बिल्कुल, ऑन दी सबलाइम। एक मिनट के लिए आप लोग शेयर नहीं करेंगे तो मैं तो शेयर ही कर लूंगा एटलीस्ट।
लाइव आ जाओ सभी। मैं शेयर कर लूं थोड़ा सा क्योंकि बच्चे मुझे बड़े कम दिख रहे हैं। एटलीस्ट एटलीस्ट कुछ बच्चों को पता चल जाएगा शायद वो आ गए क्लास में तो अच्छा ही है, और नहीं आए तो भी और भी अच्छा ही है, कोई दिक्कत नहीं है। ओके गाइस, क्योंकि देखिए बच्चों के मन की बात है, अगर आना चाहें तो आ सकते हैं, नहीं आना चाहें तो ना आए। एक मिनट के लिए प्लीज। ओके गाइस, ठीक है, ये आया guys. Okay, no issue, that's great. आप सब लोग बहुत बढ़िया हैं, कोई बात नहीं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। So Longinus, he wrote the work on the Sublime guys, है ना? Yes, on the Sublime, and it was translated है, uh, it was known as by the way Peri Hypsos, और इसका translation version that is on the Sublime. This was also epistle. ये भी गाइस एपिस्टल ही था। एपिस्टल क्या था? एक टीचर का स्टूडेंट के लिए। Got it? हाँ, by a teacher to a student. Okay, yes guys, by a teacher to the students. ये और गाइस यहां पर सबसे ज्यादा आपके एग्जाम में पूछा क्या जाता है? Source of sublimity. So according to Longinus, five source of sublimity are there. कितने सोर्सेस हैं सबलिमिटी के? Five source of sublimity are there guys. Grandeur of thought, capacity for strong emotion, appropriate use of figure of speech, and nobility of diction and dignity of composition. And among these five, the most important one, the most important one, which one is the most important one? That is the grandeur of thought. Grandeur of thought is the most important, guys, है ना? ये सबसे ज्यादा important है. The most important source of sublimity. And what does sublime mean? A certain distinction and excellence in expression. A certain distinction and excellence in expression is known as, yes, certain distinction and excellence in expression is known as sublime, guys, है ना? Yes, it is also defined as the echo of the greatness of spirit. Sublimity को आप ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं, echo, echo of the greatness of the spirit. Okay, yes. और फॉल्स सबलाइम भी होता है guys, false sublime is also there. कुछ लोग अपने वर्क की को सबलाइम बनाने के लिए और सबलिमिटी के लिए करते क्या है?
है ना? यस। अच्छा, even even good Homer nods, हाँ कभी इवन होमर जैसे मास्टर भी गलती कर सकते हैं। इवन गुड होमर नोड्स का मतलब है इवन होमर जैसे मास्टर भी गलती कर सकते हैं, करेक्ट? वो जो मैंने आपको पीछे बताया था। And when people fail, when people try to be sublime but fail, they produce kind of foolish bombast, guys, है ना? अगर कई बार जैसे कुछ लोग सबलिमिटी के चक्कर में कुछ ज्यादा ही सबलाइम कर देते, means they want to just write a work, और ऐसा वर्क लिखना चाहते हैं बहुत अच्छा हो, बहुत अच्छा हो, बहुत अच्छा अच्छा बनाने के चक्कर में कुछ ज्यादा ही अच्छा कर देते हैं, वो किसी लायक नहीं रह जाता, correct? That is. So guys, Longinus से सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है sublimity, source of sublimity. Five sources are there and these are the five sources of sublimity, okay? Yes, Longinus guys, ठीक? Yeah. Now proceeding to the next one, so we have another one uh, critic and he is known as Philip Sidney, Sir Philip Sidney, नाम सुना होगा आपने। इनके लिए गाइस आपके एग्जाम में क्या पूछा जाता है, ठीक है? चले, हाँ, फ्लावरी लैंग्वेज, पर्पल पैचेस, कई सारे वर्ड्स आपको देखने को मिलेंगे। Sir Philip Sidney, apology for poetry guys. Actually में सिडनी का लिखने का कोई मूड नहीं था, लेकिन होता ना कई बार लोग कोच देते हैं, है ना? यस, गॉट इट। कई बार क्या होता है ना, कुछ लोग कोच देते हैं, कोचने का मतलब समझते हैं, जबरदस्ती की यार कुछ तो कहो। So Sidney actually he was not writing anything guys, but what happened, suddenly a man came, Stephen Goshon, and he wrote a work School of Abuse, और पोइट्री को तमाम सारी उल्टी सिल्टी उल्टी सीधी बातें कह डाली इस इंसान ने, स्टीफन गोशोन ने। And he put the four charges guys, और क्या किया, और एक इंटरेस्टिंग काम और किया, Stephen Goshon he dedicated the work School of Abuse to Sidney. और सिडनी गाइस है ना, और सिडनी सिडनी से वैसे फैमिलियर थे, है ना? Yes. So by the way, जब सिडनी को लगा कि the man Stephen Goshon he is he is you know guys uh, making a kind of uh, charges against poetry, और सबसे बड़ी बात तो इसने पता है क्या कहा, चेला बन गया था, Plato का चेला, है ना? यस, Plato का सबसे बड़ा गाइस ये चेला बन गया। He said Plato rightly banished the poets from ideal state, है ना? Plato was right, Stephen Goshon ने कहा, मतलब कि Plato सही था, उसने कहा poet should be banished from an ideal state, एक आदर्श साम्राज्य से पोएट्स को बैनिश कर देना चाहिए, तो he was right gate Stephen Goshon ने कहा। और इंटरेस्टिंग बात एक और है, स्टीफन गोशोन के वर्क का टाइटल पढ़िएगा प्लीज थोड़ा सा, स्कूल ऑफ एब्यूज, और इतना लंबा टाइटल, इतना लंबा, समझ लीजिए मैं स्क्रीन से बाहर निकल जाऊंगा, इतना लंबा टाइटल, बिलीव मी, इतना लंबा टाइटल इन्होंने लिखा था, है ना? और देखिए इन्होंने क्या कहा, these are the four charges. He said a man could employ his time more usefully than in poetry.
मतलब पोइट्री के अलावा भी आदमी बहुत कुछ काम कर सकता है, करेक्ट ना? Got it? Yes, poetry के अलावा भी a man could employ his time more usefully than in poetry, and it is mother of lies. Poetry is what? Poetry is mother of lies. Got it? Poetry क्या है? Mother of lies. बस वही Plato की बातें गई, जस्ट ही इज रिपीटिंग, है ना, या Plato की बातें डायरेक्टली रिपीट करते हैं। And it is immoral and the nurse of abuse. Poetry is immoral and it is nurse of abuse, and Plato had rightly banished poet from idealist commonwealth. मतलब जितनी बातें बची थी सारा कुछ इस बंदे ने कह डाला। These are the four charges against poetry and by Stephen Gosson. Gosson भैया, इनको कुछ मिला नहीं है ना। Yes, now guys the turn came. So Philip Sidney ने कहा कि ठीक है सुन लो, एक बात मैं तुमको बताऊं गोसोन भाई, सुन लो कि क्या क्या चीजें हैं, क्या क्या प्रॉब्लम है। So he said poetry alone teaches and moves to the virtue and therefore a man cannot better spend time his time than in it. मतलब poetry is the best thing. अगर आप पोएट्री पढ़ते हैं तो आप बहुत कुछ सीखते हैं। एंड यू नो कि a man cannot better spend time his, his time than it, यानी इससे ज्यादा और कहीं अच्छे टाइम अच्छे से स्पेंड ही नहीं कर सकता। So guys these are the this these are the you know guys points, four points है यहाँ पर डिफेंस कर रहे हैं। जो गोसोन ने कहा उसका डिफेंड गाइस, है ना। A poet has no concern with the question of veracity और falsehood. और पोएट देखिए कभी ये नहीं कहता मैं सही बोल रहा हूं या गलत, गॉट इट, मैं सही बोल रहा हूं या गलत doesn't matter. It is man's wit that abuses poetry, not vice versa. It is man, ये देखिए हम लोगों की समझदारी है कि हम लोग पोएट्री को तमाम सारी उल्टी सीधी बातें कहते हैं। We are the composer, we people are composer of poetry. अगर हमने कंपोज किया तो हम पोएट्री को गलत तरीके से यूज करें, that is what. And then it is without foundation because Plato did not find fault with poetry but only the poets of his time who abused it. Plato ने बाद में माफी भी मांगी थी, पता है, इयॉन वर्क लिखा। And guys you know Plato ने इयॉन में कहा कि नहीं नहीं, I am talking about the poetasters, सभी पोएट्स को नहीं बैनिश किया जाना चाहिए, ओनली उन पोएट्स को, those are the inferior poet और द पोएटास्टर्स। तो ये गाइज आपके चार्जेस के आंसर है। By the way Sidney was talking about three types of poetry. इन्होंने कहा आर आई पी, ठीक है, ये याद रख लीजिएगा प्लीज, काम आ जाएगा आपके। Religious, imaginative and philosophical. Religious, imaginative and philosophical, three types of poetry guys, है ना। एंड इवन ही सेड कि जब अब भाई जो बाइबल के साम्स हैं, so psalms are also written.
है ना। Psalms even written in, uh, in poetic format, it means Bible भी बेकार है, है ना। यस, तो देखिए भाई साहब, किसी को कुछ कहना है तो वो तो सब कुछ बेकार कह सकता है, जिसको कहना है, जिसको नहीं कहना वो कुछ भी बेकार नहीं कहेगा। Okay, now guys we have another one critic and Dryden guys, a neoclassical critic. Dryden, a neoclassical critic. Dryden की अगर गाइस मैं बात करूं, an essay on dramatic poetry, this is the work that came in the year 1668. 1668, okay, dramatic poetry, and this is an essay in dialogue format guys. Essay है लेकिन डायलॉग फॉर्मेट में है, ओके, डायलॉग फॉर्मेट में, and dialogue by the four gentlemans. एक का नाम है Crites, Eugenius, Lycidas and Neander. And the purpose of Dryden is to defend the English drama, the Elizabethan drama, है ना। ड्रामा को लेकर के बहुत सारी बातें चल रही थी। ड्रामा बोले फ्रेंच ड्रामा ज्यादा सुपीरियर है, समवन सेड ग्रीक ड्रामा बहुत ज्यादा सुपीरियर है, है ना, French, Greek and all and all. One minute के लिए प्लीज, मैं थोड़ा सा एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉल है। Okay, yes, so Crites, Eugenius, Lycidas and Neander. Crites, he is defending the ancient drama. इनका कहना है कि जो एंशिएंट आपके क्लासिकल राइटर्स थे, classical write like Aeschylus, Sophocles, Euripides, so इन सब की सब समझ लीजिए कि ये जो सारे बाकी अदर्स हैं, they are just the shadows, mere shadows of these classicals. ये क्राइट्स एंशिएंट्स को बहुत ज्यादा इनकी बड़ाई करेंगे, है ना। Eugenius, he supported the moderns, but moderns को सपोर्ट करने की बजाय ही स्टार्टेड क्रिटिसाइजिंग एंशिएंट्स। इन्होंने एंशिएंट्स को खूब क्रिटिसाइज किया। And then Lycidas, he supported the French drama, और फ्रेंच ड्रामा को सबसे ज्यादा सुपीरियर बताया। Okay, got it? French drama को सबसे ज्यादा सुपीरियर बताया। And Neander, Neander guys, he supported English drama and he supported Elizabethan playwright like William Shakespeare and Ben Jonson. और विलियम शेक्सपियर के लिए इन्होंने कहा है आई एडमायर हिम, बेन जॉनसन के लिए कहा I admire him but I love Shakespeare guys, I admire him but I love Shakespeare. तो बेन जॉनसन के लिए admire. And then he also added, आपके जो John Dryden है उन्होंने शेक्सपियर के लिए कहा Shakespeare is the Homer and Ben Jonson is the Virgil. So Homer and Virgil के साथ भी कंपैरिजन किया। अगर आप ड्रामेटिक पोएजी को पढ़ेंगे so then you will find these all statements.
Okay, and he also said the most comprehensive soul among all those those. और इसीलिए इन्होंने जो ड्राइडन है, सो ड्राइडन ने एलिजाबेथन ड्रामा को सबसे ज्यादा सुपीरियर बताया at the end guys. So ये याद रखना है कि Critics ancients, Eugenius moderns, Lycidas the French and Neander English guys. The English means Elizabethan playwrights. Okay, या सो गाइस इनके बीच में, इन चार जेंटलमैन्स के बीच में ये एक तरह का, and Dryden is known as the father of English criticism. Why guys not Sidney? Sidney ने तो इनसे पहले ही लिखा था, but why not Sidney? The reason is guys, this is the original criticism, है ना, ये कहीं से कोई इंस्पायर्ड नहीं है। A kind of comparative criticism जो कंपैरिजन पर चलता है कि ancient moderns and the French, and he is known as the father of English criticism, called by Doctor Samuel Johnson. Doctor Samuel Johnson ने कहा था इन्हें फादर ऑफ इंग्लिश क्रिटिसिज्म। थोड़ा सा गाइस क्रिटिसिज्म पार्ट स्पेक्टेटर में भी आपको नजर आता है। स्पेक्टेटर में आपके लिए लिखा क्या गया था? Spectator guys by the way ये एक पीरियोडिकल एसेज है, है ना, पीरियोडिकल एसेज की सीरीज थी, पीरियोडिकल एसेज सीरीज है ये गाइस, है ना, बिल्कुल। और यहां पर एक्चुअली इन्होंने कुछ एसेज लिखे थे that were basically based on true and false wit, on tragedy, on Paradise Lost, on the pleasure of imagination. तो प्लीज इनके नाम बस याद रख लीजिए, just only title, just only title please, है ना, यस, गॉट इट, या। इसके बाद गाइज हम लोग चलेंगे थोड़ा सा आगे और आगे देखते हैं Johnson, being doctor Johnson guys. So doctor Johnson he was associated with the Rambler. ये एक पीरियोडिकल एसे है, पीरियोडिकल एसेज में आपके काम आएगा, प्लीज याद रखिएगा। And preface to the plays of Shakespeare, here in this particular work that came in the year 1765, he defended the unities guys, है ना, यस, यूनिटीज को इन्होंने डिफेंड किया, थ्री यूनिटीज, क्योंकि शेक्सपियर ने सिर्फ एक यूनिटी, यूनिटी ऑफ एक्शन को फॉलो किया ना, सो ही डिफेंडेड कि शेक्सपियर सही थे, उन्होंने यूनिटी ऑफ एक्शन को फॉलो किया, टाइम और प्लेस से कोई मतलब नहीं था, ठीक है, यस, टाइम एंड प्लेस से उन्हें कोई खास मतलब नहीं था। एक इंटरेस्टिंग बात जो मैंने शायद ड्राइडन में आपके लिए छोड़ दी है, that is you know guys, यहां पर जो ड्राइडन है, ड्राइडन ने यह भी कहा drama is the legitimate form and even tragic comedy को यहां पर सपोर्ट किया गाइस, है ना, T R A G I C, tragic comedy, and tragic comedy this is near to life इन्होंने कहा, क्योंकि देखिए जिंदगी में खुशी और गम दोनों चलते हैं।
Got it? खुशी और गम दोनों चलते हैं। So that's why tragic comedy को भी नियंडर ने यहां पर सपोर्ट किया, and tragic comedy that was created by the Elizabethans, है ना, ठीक है। सो इतनी बात आप याद रखेंगे। और इसके बाद डॉक्टर सैमुअल जॉनसन की बात कर रहे थे हम लोग। डॉक्टर सैमुअल जॉनसन का ये वर्क बहुत इंपॉर्टेंट है, lives of the most eminent English poets, and believe me one question will be there on upcoming exam जो मेटाफिजिकल से एसोसिएटेड होगा। आपका 13 को एग्जाम है एंड बिलीव मी मेटाफिजिकल से आपको एक क्वेश्चन मिलने वाला है, 100% मेटाफिजिकल पोएट्स। इससे एक क्वेश्चन जरूर होगा, आप चाहे कहां से भी क्वेश्चन आए बट आएगा जरूर। क्लियर है? So in this work lives of the most eminent English poet that actually guys इस टाइम पीरियड में है, 79-81 के टाइम पीरियड में, and this is the collection of biography of 52 poets. And here guys in the very first chapter that is known as the life of Cowley, life of Cowley, he coined the term metaphysical poets. So Doctor Samuel Johnson ने metaphysical poets को coin किया था, and the word metaphysics was used by doctor, uh, sorry, uh, by John Dryden. John Dryden ने metaphysics word use किया था, कहां पर नहीं पता? Yes, Neander he himself was Dryden, that is great. Okay, so जैसा कि मैंने बताया guys, metaphysical poets, life of Cowley, and you know guys, essay concerning satire, something is like that guys, a work is there by John Dryden, and on that one work he used the word, he affects metaphysics, means Donne affects metaphysics. और metaphysical poets famous कैसे हुए? So वो famous होते हैं T S Eliot के एसे के साथ, the metaphysical poets. Okay, तो ये बात प्लीज याद रखिएगा, अच्छे से याद रखिएगा, काम आएगा आपके आगे। Then we have Samuel Taylor Coleridge. Samuel Taylor Coleridge से आपके एग्जाम में क्या आता है? First of all Biographia Literaria के बारे में जान लीजिए, 1817, and this is the work, autobiographical work guys, ये है आपका Biographia Literaria. Okay, Biographia Literaria, and you must keep in mind जो सबसे ज्यादा आपके एग्जाम में पूछा जाएगा वो एसोसिएटेड होगा फैंसी एंड इमेजिनेशन गाइस, है ना, fancy and imagination, fancy and imagination. Imagination, two types of imagination, primary imagination and secondary imagination. Two types of imaginations are there, primary imagination and secondary imagination guys, है ना, बिल्कुल। So fancy is always associated with fixities and definities.
Fancy associated with fixities and definities, and imagination that is secondary, dissolve, diffuse, dissipates in order to recreate. Dissolve, diffuse, dissipates in order to recreate. Got it? तो ये कॉन्सेप्ट आपको हमें देखने को मिल जाते हैं बायोग्राफिया लिटरेरिया में। और इसी के रिव्यू में फ्रांसिस जेफरी ने टर्म कॉइन किया था lake poets. The review of the work was written by Francis Jeffrey of Biographia Literaria by Samuel Taylor Coleridge, and there he coined the term the meta, uh, sorry, the lake poets, including Wordsworth, Southey and Coleridge. ठीक है, यस। प्राइमरी और सेकेंडरी इमेजिनेशन को सबसे ज्यादा आपके एग्जाम में पूछा जाता है, है ना। और सेकेंडरी इमेजिनेशन के लिए डिसॉल्व, डिफ्यूज, डिसिपेट से याद रखिएगा। Primary imagination that is a kind of mode of memory, and fancy guys so that deals with the fixities and definities. इतना आपको माइंड में अपने रखने की जरूरत है। John Keats guys, John Keats के जो कॉन्सेप्ट हैं that is a negative capability. So negative capability के लिए आपको सिर्फ याद रखना है self oblivion is known as negative capability, and then egotistical sublime, egotistical sublime, okay, egotistical sublime एक ये कॉन्सेप्ट है। निगेटिव कैपेबिलिटी ये शेक्सपियर में इन्होंने कहा बहुत ज्यादा मिलेगी आपको, Shakespeare is the prime example. और इगोटिस्टिकल सबलाइम, सो गाइज इसके लिए इन्होंने Wordsworth के लिए यूज किया था, Wordsworth. And you know guys जिसमें लैक हो निगेटिव कैपेबिलिटी की, सो ही और she is suffering from negative, है ना। यस, गॉट इट ना। या egotistical sublime William Wordsworth, egotistical sublime. और इगोटिस्टिकल सबलाइम का मतलब मैंने आपको बता दिया, lack of negative capability means egotistical sublime. And Shakespeare, so guys the prime example of negative capability, the term guys he gave in his letter. और कीट्स की एक डेफिनेशन भी बहुत अच्छी है, बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, है ना। यस, पोइट्री को इन्होंने पोइट्री के लिए क्या कहा है, poetry must come as naturally as leaves to tree. कहीं कहीं पर ग्रास लिखा होगा, कहीं पर ट्री लिखा होगा, है ना। और अगर नहीं आती so then it is better not come at all, तो फिर जरूर फिर अच्छा होगा कि पोइट्री हो ही ना, है ना। समथिंग ऐसे ही कुछ डेफिनेशन है, थोड़ा सा मैं भूल रहा हूं इसीलिए मैं एग्जैक्टली नहीं वर्ड कोट कर पा रहा, करेक्ट ना। सो यस, और इसके लिए देखिए निगेटिव कैपेबिलिटी के लिए इन्होंने जो वर्ड लिखे थे कीट्स ने, so these are the words, look at the board.
To be in uncertainties, mysteries and doubts without an irritable reaching after fact and reason. After fact and reason. इतनी बातें तो मैंने बता दी, एक इंटरेस्टिंग बात मैंने आपको पीछे छोड़ दिया, मुझे याद आ गई, मैं बता देता हूं गाइज। इनका एक और कॉन्सेप्ट है Samuel Tylor Coleridge का, and the concept is motiveless malignity. Motiveless malignity, M O T I V E L E double S, malignity guys. And one more concept is there associated with Samuel Taylor Coleridge, that is willing suspension of disbelief. बहुत ताकत लगती है पढ़ाने में, बहुत ध्यान से पढ़ लिया करिए बच्चा पार्टी, है ना। बहुत ताकत, बहुत सोच, बहुत दिमाग और बहुत कुछ लगता है पढ़ने पढ़ाने में, इसीलिए जीवन को बनाने के लिए पढ़ते चलिए, ठीक है। हाँ, so that is willing suspension of disbelief, willing suspension of disbelief, disbelief, willing suspension of disbelief. These are the two terms, है ना। यस, मोटिवलेस मैलिग्निटी ये इयागो के लिए है ना, आई ए जी ओ। इयागो का नाम जानते हैं? अगर ना जानते हो तो जान लीजिएगा। Iago a villain in Othello. And willing suspension of disbelief, it means sacrifice of reason. मान लीजिए एक मूवी देखते हैं, है ना, और हीरो ने स्टंट किया। एक मूवी आप देख रहे थे और हीरो ने स्टंट किया, है ना, हीरो हीरोइन को लेकर के टेंथ फ्लोर से कूद गया, और आपने क्या कहा, अरे यार ये सब फालतू की चीज है, जब देखो ऐसे बेमतलब की चीजें दिखाते रहते हैं ना, ये फालतू की चीज है या बेमतलब की चीजें दिखाते रहते हैं, आप ऐसे ही आपने कहा, खैर कोई बात नहीं। But guys, for sake of aesthetic purpose, at least you must leave your reason behind, है ना। बिल्कुल अपने रीजन को क्या कीजिए, पीछे छोड़ दीजिए चुपचाप, ज्यादा ज्ञान और गणित मत लगाइए, है ना। जैसे मान लीजिए कि कोई आपके साथ मूवी देखने गया, अरे यार ऐसे ही शूटिंग होती है, तो मतलब वो मूवी का पूरा मजा खराब कर देता है। So for aesthetic purpose at least आपको सपोज करना पड़ेगा, हाँ टेंथ मंजिल से इन्होंने जंप लगा दिया, है ना। यस, क्योंकि देखिए जब हीरो और हीरोइन टेंथ मंजिल से जंप लगाते हैं ना, टेंथ फ्लोर से, तो जब वो नीचे गिरते हैं स्लो मोशन में, है ना, लाइक यू नो ऐसे पकड़ के स्लो मोशन में, स्लो मोशन में, है ना, धीरे धीरे धीरे, ऐसे लगता है भाई साहब हम लोग गिरे तो नीचे गिरते ही हाथ पांव टूट गए, है ना, और वो आराम से ऐसे यस बच गए, वाह क्या बात है भाई। So willing suspension of disbelief, rejection of critical faculty of mind.
Rejection of critical faculty of mind, मतलब ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, बहुत सारे लोग दिमाग लगाने लगते हैं ना स्लो मोशन में टाइप। वाह ग्रेट, ठीक है, स्लो मोशन में, हाँ। सो प्लीज ये थोड़ी सी याद रख लीजिएगा, चीजें हैं अगर आपके एग्जाम में काम आ गई। देखिए अगर आपके एग्जाम में मैं एक क्वेश्चन भी कंट्रीब्यूट कर सका तो मैं सौभाग्यशाली होऊँगा, सच में मुझे लगेगा कि जैसे मैंने बहुत बड़ा काम कर दिया। That's why I am trying, okay. और जो लाइक वाला बटन है बेटा दबा दो, वरना मैं आपको दबा दूँगा। पता कैसे दबाऊँगा वो मत पूछिए। प्रुफॉक की लाइन से याद है, जैसे प्रुफॉक कहता कि my condition is like that, कि जैसे ऐसे एक कीड़ा हो, ऐसे ये मान लीजिए थोड़ी देर के लिए एक कीड़ा हो, है ना, मैं बहुत दुष्ट टाइप का इंसान बन जाता हूँ ना, जैसे मान लीजिए ये कीड़ा हो तो प्रुफॉक कहता है मेरी कंडीशन ऐसी है कि जैसे एक कीड़ा हो और उसके ऊपर एक कील लगा करके ठोकी जा रही हो, तो ऐसे ही मैं आपको दबाऊँगा अगर लाइक बटन नहीं दबाया, देन ओनली देन, है ना। यस, सो प्लीज समझ लीजिए। अब आप now guys we have Matthew Arnold. Actually guys Matthew Arnold को M A double T H E W लिखना चाहिए था, लेकिन मैं महान हूँ, कोई बात नहीं, Matthew Arnold, okay, yes, great ना, Matthew Arnold. Guys Matthew Arnold के देखिए ये सारे वर्क है, like essays in criticism, preface to the poems, culture and anarchy, friendship, friendships garland, literature and dogma, the study of poetry, बहुत सारी गाइस इन्होंने लिखा है ना। एक तो पहली बात ये याद रखिएगा, Matthew Arnold ने हाई सीरियसनेस कहा कि जो आपके चासर थे, जेफ्री चासर गाइस, है ना, yes, Geoffrey Chaucer, you know, he said Geoffrey Chaucer में क्या चीज हमें देखने को मिलती है, that is lack of high seriousness and higher truth. Then we have one more term from Matthew Arnold and that is touchstone method. Wow guys, touchstone method, है ना, touchstone method. Touchstone method क्या है गाइस? टच स्टोन मेथड इनका ऐसा है कि जैसे Matthew Arnold कहते हैं कि मेरे पास ये वाला पत्थर है, Matthew Arnold बी लाइक कि मेरे पास ये वाला पत्थर है और मैं जिसमें छुला दूँगा वो सोना बन जाएगा, है ना। मुझे डर था कि कहीं ये आ, यस, कहीं ये मुझे लग रहा था, मुझे डर था कहीं ये सुमन सैनी के ऊपर ना छुला दे, है ना। अगर सुमन सैनी के ऊपर छुलाए, सुमन सैनी भी लाइक सोना बन गई, है ना, लेकिन नहीं, मैं मना कर देता भाई, no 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 no, छुलाना मत, सोना मत बनने देना, है ना। मैं कहता मेरे डिजिटल बोर्ड में टच करा दो, ये वैसे भी वन हंड्रेड के जी से कम नहीं है, तो मैं कहता अरे वाह गजब, मजा आ गया, बट अब है नहीं। सो अर्नोल्ड ने गाइस टच स्टोन मेथड में क्या किया, सो अर्नोल्ड ने टच स्टोन मेथड में Homer, Dante, Shakespeare and Milton, he just picked up the lines.
He just picked up the lines, कुछ लाइंस इन्होंने पिक्ड अप किया और लाइंस पिक्ड अप करने के बाद बोले दीज आर द लाइंस, और अगर हमें कोई पोएम इन लाइंस के इक्वल सेंस देने वाली मिलती है so then only we can consider कि पोएम ग्रेट क्वालिटी की है। मतलब ये समझ लीजिए भैया पगला गए थे, है ना। He was suffering from, from a kind of, you know guys, classicism. So touchstone method है इनका guys, that came in the study of poetry 1880 guys, and he just picked up a few passages. कुछ पैसेजेस इन्होंने पिक्ड कर लिया, कुछ होमर से, दांते से, शेक्सपियर से एंड मिल्टन से, है ना, बिल्कुल। And later on guys he also criticizes the other poet. देखिए कहा चासर में हाई सीरियसनेस नहीं है, एंड ही ऑल्सो सेड कि एक और गाइज आपके पोएट थे, क्या नाम था उनका, हम्म, दिमाग में है अंदर, बाहर नहीं आ रहा है, exactly I am telling you, अंदर ही है और बाहर नहीं आ रहा है। और क्या था वो, Robert Burns, he said Robert Burns he also lack high seriousness, Robert Burns, है ना। थॉमस ग्रे को कहा हाँ यस ही है। और रोमांटिक्स के लिए गाइस, रोमांटिक्स के लिए तो इनके लिए कुछ वर्ड ही नहीं थे, गॉट इट, यस। और देखिए जो कल्चर एंड अनार्की है, ही सपोर्टेड हायर कल्चर, हाई कल्चर को गाइस इन्होंने सपोर्ट किया। एंड कल्चर एंड अनार्की में गाइस इनके कुछ टर्म्स आते हैं, अगर आपको याद हो। सो गाइस टर्म्स बड़े अच्छे हैं इनके, कौन कौन से टर्म्स हैं? क्यों एड लगा दिए सर? अच्छा एड लग गया था क्या? अरे मैंने कब एड लगाया, मैंने तो कुछ किया ही नहीं भाई, अब तो अपने आप आ रहा होगा तो मैं क्या करूं। Yes guys, so culture and anarchy में गाइस इन्होंने कुछ टर्म्स दिए, लाइक हिब्रिज्म, फिलिस्टाइन, पॉपुलेस, और एक और गाइस कौन सा टर्म है? Yes Guruji, I am first time studying criticism, please help. क्या करें प्रणीता बेटा, निकल के आ जाएं बाहर। अब हेल्प ही तो कर रहे हैं पढ़ा करके, ऐसे ही हेल्प की जाती है पढ़ा के बेटा, और इसके अलावा और कोई हेल्प नहीं होती यहाँ पर। अच्छा एड आया था, सो ठीक है कोई नहीं, हो सकता है कि टीम Literary Lovers लगी हो पीछे से बैकग्राउंड से। एंड यू नो गाइस, जो एक इनका वर्क है ना culture and anarchy, so there is a term sweetness and light, sweetness and light, S W double E T, sweetness and light, sweetness and light, correct ना, स्वीटनेस एंड लाइट। और this is the term he derived from Swift, Jonathan Swift से इन्होंने लिया था, ठीक है, Jonathan Swift, Jonathan Swift, yes.
हाँ, जोनाथन स्विफ्ट गाइस, करेक्ट ना। और देखिए ये टर्म भी है, ये भी याद रख लीजिएगा, Hebraism and Hellenism, these are the terms matching करने के लिए आता है, जैसे कि ये मैच कर लीजिए। And poetry is the criticism of life, ये स्टेटमेंट जरूर याद रख लीजिएगा, ठीक है। Poetry is the criticism of life, poetry is the criticism of life, please, criticism of life, ये वाला स्टेटमेंट बहुत आता है आपके एग्जाम में। Poetry is the criticism of life, है ना। Yes, poetry is the criticism of life. हाँ, यस, आकर्षण सर बहुत टेंशन हो रही है। ओ my goodness, yes, tension is the term guys जो एसोसिएटेड है एलन टेट के साथ, and Alan Tate he was heavily influenced from Matthew Arnold. आकर्षण जो आपने टेंशन वाली बात की ना, tension is a term associated with Alan Tate, और वो गाइस Matthew Arnold से हैवीली इन्फ्लुएंस्ड थे। क्या बात है, मतलब आकर्षण आपने बड़े सही समय पर आपने बात कही है ना, क्या बात है, कितनी अच्छी टाइमिंग थी भाई, वाह ग्रेट। सो गाइज ये आपके Matthew Arnold है। Matthew Arnold के बारे में थोड़ी सी मैंने बातें बताई हैं, ज्यादा तो नहीं मैंने बताया बिकॉज बहुत बड़ा क्रिटिसिज्म होगा। ओह अभी वेट कीजिए, अभी मैं आपको थैंक यू नहीं बोलने वाला हूं, प्लीज अभी मैं थोड़ा T. S. Eliot के बारे में आपको बताना चाहता हूं, जो मेरी आत्मा है अभी खुश नहीं हो रही about T. S. Eliot guys, है ना। चलिए थोड़ा सा T. S. Eliot के बारे में हो जाए। T. S. Eliot, okay, yes. अच्छा, T. S. Eliot की अगर मैं बात करूं तो मैं क्या कहूं T. S. Eliot के बारे में। By the way guys, T.S. Eliot, Thomas Stearns Eliot, he was the man associated with modern time period. He was a poet, a critic and as well as a playwright. Poetry भी लिखी, criticism भी लिखा और बोले हम ड्रामा भी लिखेंगे। ग्रेट, है ना, बिल्कुल। बाय द वे गाइस, जो T. S. Eliot के एसेज हैं, सो आप इनके लिए एक रफली ईयर याद कर सकते हो, 1920, 1920। कौन कौन से एसेज हैं जो बहुत फेमस है T. S. Eliot के, प्लीज याद कीजिएगा। एक तो है गाइज इनका Hamlet and his problem, Hamlet and his problem, okay. Then we have another one work that is the metaphysical poets, the metaphysical, the metaphysical poets. Then one more work is there guys, है ना, tradition and individual talent, tradition and individual talent.
Individual talent guys, है ना। यस, ये इनके कुछ एसेज के नाम हैं, आपको याद रखना चाहिए, ठीक है। यस, हाँ, बाहर निकल करके हेल्प कर दीजिए। बाहर निकलना पॉसिबल नहीं है एक्चुअली बच्चा पार्टी, क्या करूंगा मैं बाहर निकल के, है ना। अपनी तो दुनिया बस यही है, हाय एवरीवन और हेलो एवरीवन से, हाय एवरीवन से शुरुआत होती है और रात को थक करके सो जाता हूँ, सुबह फिर जगता हूँ और फिर आता हूँ, फिर मन करता है फिर पढ़ाना है, बस अपनी तो यही ड्यूटी है। सुबह के 8 ए एम से शुरू होती है और रात के 10 पी एम तक चलती रहती है, 9 10 ऐसे ही चलती रहती है, बिलीव मी। क्या करेंगे। So guys, Hamlet and his problem में कौन सा वाला टर्म दिया इन्होंने? So Hamlet and his problem में इन्होंने जो टर्म दिया that is objective correlative, objective correlative, okay. Then इन्होंने मेटाफिजिकल पोएट्स में गाइस कौन सा टर्म दिया? सो मेटाफिजिकल पोएट्स में कुछ टर्म्स आते हैं, याद कर लीजिए। Dissociation of sensibility and association of sensibility, है ना। यस, एक इन्होंने डिसोसिएशन दिया और एसोसिएशन दिया गाइस, है ना। यस, है ना। यूनि एसोसिएशन का मतलब यह है यूनिफिकेशन ऑफ सेंसिबिलिटी। प्लीज अगर यूनिफिकेशन लिखेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, यूनिफिकेशन, है ना, unification of sensibility guys, unification of sensibility. And एक और टर्म जो है वो है disassociation of sensibility guys, disassociation of sensibility, okay, great, dissociation of sensibility. And tradition and individual talent में इन्होंने कौन सा वाला टर्म दिया था? So in tradition and individual talent his term is theory of impersonality, by the way, theory, T H E O R Y, theory of impersonality, I M P E R S O N A L I T Y, theory of impersonality. Got it? Yes. And he aided in theory of impersonality. What he aided guys? What he aided? कल मैं आपको गाइडेंस दूंगा क्या करना है क्या नहीं करना, आज पढ़ लीजिए। So theory of impersonality guys, इन्होंने एक एग्जांपल दिया था। He said the mind of the poet is like a catalytic agent, and he also he was also talking about a kind of chemical reaction. याद है कौन सा वाला केमिकल रिएक्शन था? अगर कमेंट बॉक्स में बता दिया ना एक चॉकलेट मिलेगा। बताइए कौन से केमिकल रिएक्शन की बात की थी। In theory of impersonality Eliot want to say keep in mind the historical background, the masters, the historical background, got it? The masters and the historical background guys, got it? Yes, theory of impersonality.
And he said but you must remember, trace नहीं दिखना चाहिए आपका, है ना। यस, हिस्टोरिकल सेंस माइंड में रखिए, बट माइंड अपना यूज कीजिए, लेकिन ये नहीं दिखना चाहिए कि you are using your own mind, है ना। Yes, emotions and feeling is equal to poem. Oh, I am not talking about this one. I am talking, I am asking about the chemical reaction. Which reaction he created? Because he said mind is working like a catalytic agent. याद नहीं आ रहा है? याद कीजिएगा। Platinum as catalytic. Yes guys, yes, yes, yes. हाँ सर, फिर हम लोग चॉकलेट का प्रिंट आउट, अरे प्रिंट आउट निकालने की क्या जरूरत है? You have a lot of money, Google Pay, PhonePe, Paytm, everything you have, go and just take chocolate, है ना। इधर तो देखिए, so theory of impersonality guys, इन्होंने कहा mind is working like a catalytic agent like platinum. Okay, oxygen, yes, and sulphur dioxide is equal to sulphuric acid. Yes, किसने लिखा है ये? Nourishing minds, wow, hats off you. Yes, oxygen and sulphur dioxide guys in presence of platinum, but that shows no trace of platinum. वही वाला एग्जांपल ये था। On the same way Eliot said कि जैसे हमारे पास इंप्रेशन बाहर से आते हैं, है ना, feelings, emotions in mind, processing and then outcome, that is poem, but no trace of mind. Be the impersonal one, personal, personal ना हो जाइए, रीडर को फील करवा दीजिए बट do not feel. ऐसा नहीं कि लिखते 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 पोएम और रोने लगे, कल्याणमस्तु हो गया, है ना, पोएम गई साइड में। The metaphysical poet, dissociation of sensibility. Dissociation of sensibility means separation of thoughts from feelings. Dissociation of sensibility, separation of thoughts from feelings, separation of thoughts from feeling, that is known as dissociation of sensibility. And unification of sensibility, thoughts and feelings को एक कर दीजिए, that is unification. Got it? Yes, unification. Yeah, great. Unification, है ना? Yeah. And then Hamlet and his problem, objective correlative. Objective correlative, जैसे आप कोई काम करते हैं उसका ऑब्जेक्टिव होता है। मेरी क्लास वॉच कर रहे हैं, ऑब्जेक्टिव क्या है? Want to crack NET JRF on upcoming exam, है ना? So that is the purpose. और पर्पज के लिए प्लान तो करना पड़ता है, मोबाइल चार्ज करना पड़ता है, रिचार्ज भी रखना पड़ता है, इंटरनेट कनेक्शन, राजवीर सर की क्लास भी चलनी चाहिए, है ना, सब बहुत अच्छी सिचुएशन होनी चाहिए, है ना। यस, सो ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव मींस जैसे जो आपका काम है उसको काम को करने के लिए आपके जो इंसिडेंट्स हैं या जो आपके जो, जो भी आपकी चीजें हैं, जो घटनाएं हैं, वो कैसी होनी चाहिए, सीक्वेंस में। And that's why guys, you know, due to lack of objective correlative, Hamlet the play failed. And this was not the failure of Hamlet the play, this was the failure of William Shakespeare. Hamlet is the tragic failure and he said the Mona Lisa of literature. ये इसके बारे में कहा था। याद आ रहा है कुछ आपको? अब नहीं याद आ रहा है तो मैं क्या करूं? ठीक है, याद आना चाहिए आपको, याद नहीं आता तो मैं क्या करूं? कांट do anything बच्चा पार्टी, है ना? यस, बाय द वे ये एक ऑसम क्लास थी आप सभी के लिए। It was a quick revision on literary criticism, classical literary criticism started from Plato, then Aristotle, Horace, Longinus, Sidney and Dryden, Matthew Arnold and finally Eliot, है ना? Yes guys, yes, yes, got it. So by the way, अब तो टाइम आ गया ना, thank you बोलने का टाइम हो गया। Yes, thank you so much बच्चा पार्टी, और सभी को मेरी तरफ से बड़ा वाला शुक्रिया। And say let's crack it. Exam 13 को होगा, हम फोड़ के आएंगे और फोड़ के आने के बाद जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, करेक्ट ना? सब मिलते हैं कल वाली क्लास में। कल गाइज मैंने कल का प्लान सुन लीजिएगा प्लीज, स्टॉप राइट there. कल का प्लान है मेरे पास कि कल मैं आपका एक टेस्ट लूंगा और भी काफी क्वेश्चंस लेकर आऊंगा। 6 PM join me on Unacademy the learning app, and then 6 PM on Unacademy the learning app, and then 8 PM on YouTube platform. कल गाइज आपके मैं क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करवाऊंगा। I will try my best की बेस्ट क्वेश्चंस लेकर आऊं सो that आप एग्जाम में कॉन्फिडेंट फील करो, है ना? सो बिल्कुल से लेट्स क्रैक it. क्रैक करना है, कुछ भी हो, क्रैक क्रैक होगा। एंजॉय किया ना, थैंक यू सो मच। मतलब ये तो मेरे लिए बहुत अच्छी बात है कि आप लोग मेरी क्लास एंजॉय कर लें, है ना? So bye and take care, good night. और मैं भी चलता हूं। And you can also subscribe to Unacademy Plus, और you can take TGT PGT courses हमारे Literature Lovers से आप ले सकते हैं। गॉट इट ना गाइज? बिल्कुल। So we have 20% discount offer for you, अगर आप लेते हैं अभी 14 तक के लिए है आपके लिए, है ना? यस, बिल्कुल भी डिमोटिवेटेड नहीं फील करना है। और आपके लिए मैं, हाँ एक बात जरूर है, मैं एक बात जाते जाते आपसे कह दूं, कह दे रहा हूं। देखिए, एक बात जो मुझे बिल्कुल नहीं जमी तो वो उसके लिए सुन लीजिए। मुझे नहीं जमी एनटीए का पैटर्न इस बार का। फर्स्ट ऑफ ऑल इतना late admit card, first of all इतना लेट एडमिट कार्ड जो एनटीए की सबसे बड़ी लापरवाही थी। दूसरी चीज, फिर गलत सलत सेंटर जहां डाला बच्चों ने वहां नहीं दिया। इतना लेट, तीन दिन पहले आपको एडमिट कार्ड दे रहा है, उसके बाद फिर जहां बच्चों ने नहीं डाला वहां का, and address even sometimes pin code is not there, sometimes you know the place, उस प्लेस के बारे में कंप्लीट डिस्क्रिप्शन नहीं है। पता नहीं चाहता क्या है भाई, कांट अंडरस्टैंड गाइस, है ना। यस, यही नहीं समझ में आता कहा चाहता क्या है एक्चुअली में। बहुत सारे बच्चे परेशान हो गए, even multiple messages are there, sir ये, सर वो, सर वो, सर वो। तो ये तो गड़बड़ है ना, ये मतलब एनटीए को नहीं करना चाहिए, अच्छा नहीं लगता। इतनी बड़ी एजेंसी है, टोटल फेलर आप कह सकते हैं इसे। मतलब बच्चों के साथ आप खेल रहे हो, एक तो आप सिक्स मंथ से ज्यादा आपने एग्जाम के लिए ले लिया, पहले इसके पहले कोविड का बहाना था, अब कौन सा कोविड और ओविड है। एटलीस्ट आपको विद इन सिक्स मंथ एग्जाम करवाना था, and now guys tenth month चल रहा है, and I do not wish कि आपका जो दिसंबर एग्जाम है आपको चांस मिलेगा, फिर से मर्ज कर देगा और फिर से आपको आठ महीने दौड़ाता रहेगा, है ना। Yes guys, this is what NTA is doing nowadays. पता नहीं कब क्या अनाउंसमेंट करे, कब क्या करे, तो ऑपरेशन अच्छा नहीं है। आई डू नॉट विश कि ऑपरेशन बहुत अच्छा है एनटीए का, टोटली मतलब फेल्योर है, ये सिस्टम से फेल्योर है भाई, आप टाइम से चीजें नहीं दे पाते। इससे अच्छा तो सीबीएसई था, इससे अच्छा खुद यूजीसी करवाता था paper, so that was also great, है ना। यस, किसी का कहीं पर, किसी का कहीं पर, कांट डू एनीथिंग, है ना, ऐसा ही। ठीक है गाइज, अब चलते हैं। अब आई थिंक कि बस आप पढ़ लो, कोशिश करो, है ना, क्योंकि टैकल तो करना है। Bye and take care and good night. कल मिलेंगे आपसे, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।